घर से लापता युवक का कुवे में मिला शौ परिजन गए थे शादी में शिवपुरी पोहरी या नुविभाग अंतरगत आने वाले सिरसौद में घर से लापता युवक का शवाज कुवे में उतराता हुआ मिला जानकारी के निसार नवल सिंग जाटो पुत्र दोमा राय जाटो 49 वर्ष निवा से सिरसौत बीती राद घर से लापता हो गया था सुबह जब गाउं के लोग कुवे के पास कैत उन्होंने शौ को पानी में तैरता देखा जिसके जानकारे पुलिस को दी गई सुजना पर पुलिस मौके पर पहुंचे जहां शौ को कुवे से बाहर निकल वाय गया जब शौ की पहचान की तो पदा चला कि उक्त मृतक युवक नवल सिंग निवा से सिरसौत का है मृतक के भाई प्रेम जाटों ने बताया कि उसका भाई अकसर अपने रिष्टेदारों के हाँ चला जाया करता था बीते रूज भी जब वह घर से गायब हुआ तो हमें लगा कि अपने रिष्टेदारों के हाँ गया होगा मिना नाम प्रेयम है सर रहते हैं सरसौल यह आपकी वागी लाजम लीती कैसे मिलीती है गाहँ बाले ने पता फ़रा था और किया तुए में मिलीती है तो यह कब से गाय अपका परसो से तो आपने इसकी सूचिना थाने में नहीं दी इसा तो यह से तो गरता मर्वे से डर पता तो यह वह दो आखता था और टो अब चलाया चाहिए ज्ञाक चल वावन चलब यादि पर शादी बगछा फ़र और जाता तो आप ने रात भर गाया तो इसकी कि दुरा कुछश्व अद्वन गरते वाए सुल आज पता पर आज परा कुछ नियुक्त और पूरी जंदाना देखाता नहीं करता था नाचा प्रवागर नी पीताता तो ये लेता था तो परिवार वाले कर दो आई परिवार इसाधी में गई तरह ये बन गए महर और अबाम है जाना आकुषी में अधिया आखिला आखिला था